नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम फ्लेमिंगो के चैप्टर सिक्स पोएट एंड पेनकुक को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही कमाल कमाल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम सीबीएसई के लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से इस चैप्टर को पढ़ेंगे। इस चैप्टर के अंदर हम इस चैप्टर का complete plot, theme, character, settings, message, PYQ, sample paper questions और भी बहुत सारी चीज़ों को सॉल्व करने वाले हैं। तो आप देखते रहिएगा इस वीडियो को।
तो स्टार्ट करते हैं हमारे मिशन हंड्रेड को और लेटेस्ट सीबीएसई के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। ये जो चैप्टर है ये है चैप्टर नंबर सिक्स और इसका नाम है poets and Pancakes. तो देख लेते हैं कि क्या क्या हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है। तो हम देखेंगे ऑथर के बारे में, प्लॉट, थीम और कैरेक्टर्स को देख लेंगे हम, क्योंकि यार सीधा सीधा एग्जाम में आ जाता है। फिर हम देखेंगे सेटिंग, टाइटल और समरी। तो इस वाले चैप्टर को लिखा गया है अशोक मित्रन के द्वारा, जो कि एक बहुत ही फेमस तमिल राइटर हैं। और ये एक टाइम पर जेमिनी स्टूडियो, जो कि एक बहुत ही फेमस स्टूडियो है फिल्म मेकिंग के लिए, उससे एसोसिएटेड थे। तो ये बताते हैं कि कैसे यार वेरियस एलिमेंट्स जो हैं जेमिनी स्टूडियो के, वो एक साथ मिलकर उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए काम करते हैं। और यहाँ पर जिक्र किया जाता है एक पैनकेक कंपनी का, जो कि एक मेकअप कंपनी है। एंड इसमें बिल्कुल बताया जाता है कि कैसे ये सारे एलिमेंट्स एकदम एक साथ आते हैं और इस फिल्म प्रोड्यूसिंग कंपनी को एकदम सक्सेसफुल बनाते हैं। ये जो लेसन है ये अशोक मित्रन की किताब माय ईयर्स विथ बॉस से लिया गया है। तो अगर हम थोड़ा और डिटेल में जाने ऑथर के बारे में, तो अशोक मित्रन का जन्म 1931 में सिकंदराबाद, जो कि आज के हैदराबाद में पड़ता है, वहाँ पर हुआ था, है ना। ऑथर के बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड जानने से होता है कि हमें पता लग जाता है कि क्या उसकी स्टाइल ऑफ राइटिंग है। उनका जो पेन नेम है ये अशोक मित्रन है, लेकिन उनका जो एक्चुअल नेम था वो था जगदीश त्यागराजन। देन वो एक बहुत ही रिनॉट तमिल राइटर हैं और साहित्य अकेडमी अवार्ड उनको मिल चुका है। इनका जो एक्सपीरियंस है यार वो फिल्म मेकिंग इंडस्ट्री में बहुत अच्छा है और ये न्यूज़पेपर के लिए आर्टिकल्स लिखा करते थे। देन लेटर इनके जो कॉलम्स थे उनको एक बुक के रूप में ट्रांसलेट किया गया और इस बुक का नाम था माय ईयर्स विद बॉस। इनके बॉस कौन थे? एस एस वसन, जो कि जेमिनी स्टूडियो के ऑनर थे। देन इनके जो मेजॉरिटी ऑफ वर्क्स थे, है ना, उनको ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में। एंड uh, जैसे ही इनका ट्रांसलेशन हुआ तो फिर पूरी दुनिया ने इनको पढ़ा और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा फेमस हो गए। अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट शब्द जिनको आप अपनी परीक्षा में यूज़ करेंगे। तो पहला शब्द है स्टेबल्स। स्टेबल्स मतलब होता है एक ऐसी बिल्डिंग जहाँ पर घोड़ों को रखा जाता है। रिमोट कॉर्नर मतलब बिल्कुल एक ऐसा एरिया शहर का जहाँ पर बहुत कम लोग रहते हैं। मेड इन, मेड इन का मतलब होता है एक यंग वुमेन, जो कि आपको इमेज में दिख रही है। इनकार्डेंसन, इसका मतलब होता है एक लाइट जो कि इमिट हो रही है, है ना। जैसे पहले हम इस तरह के बल्ब्स को यूज़ करते थे, वो पीले वाले बल्ब। मिजरी, मिजरी का मतलब होता है स्टेट, स्टेट और feeling of great physical mental distress, है ना, या फिर डिस्कम्फर्ट फील करना, उसको हम बोलते हैं मिजरी।
देन इसके बाद अगला शब्द है हाइडियस। हाइडियस मतलब एक्सट्रीमली अगली। Then क्राइमसन ह्यू, इसका मतलब होता है डीप रेड कलर, ठीक है, ये एक शेड है कलर का। देन नेक्स्ट है अपने पास पोशंस, इसका मतलब होता है एक लिक्विड मिक्सचर। क्यूबिकल मतलब एक छोटा सा एरिया पार्टीशन किया हुआ जहाँ पर जनरली ऑफिस एम्प्लॉयज़ बैठते हैं। बार्जिन, इसका मतलब होता है to walk into room quickly, ठीक है, किसी भी रूम के अंदर क्विकली जाना। एनलाइटेंड मतलब होता है हैविंग और showing a rational modern well informed outlook, है ना, मतलब किसी भी चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी होना। एपिक मतलब होता है एक बहुत ही लॉन्ग और आरडीएस टास्क, है ना, जैसे आपके एपिक होते हैं रामायण, महाभारत, तो ये सब एपिक्स हैं। देन कोवर्टली मतलब होता है सीक्रेटली। वाउस मतलब होता है डिस्ट्रेस, है ना, डिस्ट्रेस मतलब uh, किसी भी परेशानी में पड़ जाना। देन इग्नोमिनी, इसका मतलब होता है पब्लिक शेम, है ना, या किसी भी चीज़ पे डिसग्रेस आपको मिलना, है ना, आपकी निंदा होना। कॉन्ट्ररी का मतलब होता है इन अपोजिट, है ना, कि जैसे बोलते हैं ना कॉन्ट्ररी टू दिस, तो मतलब in opposite of this. Then virtue मतलब होती है अच्छी क्वालिटीज। देन एफ्लुएंट का मतलब होता है एकदम wealthy. Having a hand in, इसका मतलब है कि आप किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व हैं। अब देख लेते हैं इस कंप्लीट चैप्टर की समरी को। मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जो कि आपकी एग्जाम में आंसर राइटिंग करने में आपकी मदद करेंगे। तो ये जो लेसन है अशोक मित्रन के द्वारा लिखा गया है और इसके अंदर वो जेमिनी स्टूडियो की यहाँ पर बात करते हैं जिसको 1940 में फाउंड किया गया था और यही पूरे इस चैप्टर की स्पॉटलाइट में रहता है। वो स्टार्ट करते हैं by making a mention of Pancake. तो पेनकेक एक बहुत ही फेमस मेकअप ब्रांड है जिसको जेमिनी स्टूडियो में बिल्कुल ट्रकों में ऑर्डर किया जाता था। भाई अब मेकअप पे ही टिकी हुई है पूरी इंडस्ट्री, तो ट्रक भर भर के मेकअप्स आते थे। And then he talk about the plight of actors and actress, है ना। प्लाइट मतलब होता है एक दयनीय कंडीशन में पहुंच जाते थे एक्टर एंड एक्ट्रेस जब जो मेकअप मैन थे, है ना, वो बहुत ज़्यादा इंटेंस लाइट्स में, आपने देखा होगा आजकल भी जो वैनिटी वेंस रहती है उसमें बहुत सारी लाइट्स रहती है मिरर पे, है ना, हीटिंग लाइट्स, तो वो सब जब एक्टर्स के चेहरे पे पड़ती है तो भाई साहब बहुत ज़्यादा उनको बेकार लगता है और बहुत ज़्यादा गर्मी उनको सहनी पड़ती है। तो इसी प्लाइट के बारे में, इसी व्यथा के बारे में एक्टर एक्ट्रेसेस की वो बताते हैं। जो मेकअप डिपार्टमेंट था अकॉर्डिंग टू हिम यूज़ करता था हीप्स ऑफ मेकअप, है ना, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ज़्यादा मेकअप जैसा आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है भाई साहब, इस तरह का मेकअप छाप दिया करते थे। और एक टॉन्ट मारा जाता है कि इससे और एक्टर और एक्ट्रेस जो मतलब असली सुंदरता है उनकी वो दब जाती थी और ज़्यादा अगली वो लगना स्टार्ट हो जाते थे। शॉकिंगली वो बताता है about the office boy of the makeup department जिसका टास्क था to slap paint on the faces of the players at the time of crowd shooting, ठीक है। तो एक ऑफिस बॉय के भी बारे में यहाँ पर जिक्र किया जाता है जिसका काम था कि जो पीछे वाले आर्टिस्ट होते थे उनका मेकअप करना। तो वहाँ पर बेसिकली क्या होता था, एक हायरार्की चलती थी जिसमें जो चीफ मेकअप करने वाला होता था वो मेन एक्टर का मेकअप करता था, फिर सेकंड नंबर पे जो होता था वो सपोर्टिंग एक्टर्स का मेकअप करता था, फिर उसके बाद और लोग जो कि जो पीछे आपके डांस करते हैं उनका मेकअप करते थे।
Now he was a poet and had joined the studio in the hope of becoming a actor, screen writer, director और लिरिसिस्ट। ठीक है, तो इस ऑफिस बॉय के बारे में बताया जा रहा है कि उसने ज्वाइन तो एज अ पोएट किया था, फिर उसने सोचा मैं एक्टर बन जाऊंगा, स्क्रीन राइटर बन जाऊंगा, डायरेक्टर बन जाऊंगा, लिरिसिस्ट बन जाऊंगा, और लास्ट में क्या कर रहा था वो, वो जो पीछे लोग खड़े रहते हैं, जो पीछे नाचते हैं, उनका मेकअप कर रहा था। इन those days author भी वहीं पर काम करता था जेमिनी स्टूडियो में। हालांकि उसका कोई फिल्म मेकिंग में कोई डायरेक्ट रोल नहीं था, लेकिन उसका काम था न्यूज़पेपर की कटिंग्स को कलेक्ट करना और फिर बाद में जिस भी न्यूज़पेपर के लिए वो काम करता था उसमें आर्टिकल्स को छापना। Thus, office boy would come in time and again and, uh, to bother him with his complaints. तो ऑफिस बॉय आता रहता था, है ना, क्योंकि देखो यार सपने बहुत बड़े थे, एक्टर, डायरेक्टर, और क्या कर रहा था, छोटे मेकअप मैन का रोल वो कर रहा था। तो कंप्लेंट्स थी, वो आता था ऑथर के पास उसके क्यूबिकल में। Now he was well convinced that the reason behind his misery was Subbu. अब यहाँ पर एक और नए कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया है, कोट्टमंगलम सुब्बू। तो वो बताता है कि यार मेरी इस पूरी मिजरी के कारण सुब्बू ही है। He thought Subbu had an advantage because he was born a Brahmin. कि यार सुब्बू, ये जो सुब्बू है इतना एडवांटेज इसको इसलिए मिल रहा है क्योंकि ये ब्राह्मण है। And Subbu was a resourceful man whose loyalty made him stand out. ठीक है, था तो ये कोई ज़्यादा बड़ा आदमी नहीं, लेकिन इसकी पहुंच बहुत बड़ी थी, है ना, डायरेक्ट मालिक से इसकी पहुंच थी, तो इसलिए इसकी इतनी इंपॉर्टेंस थी उस स्टूडियो के अंदर। He was tailor made for films and it was difficult to imagine film making without him, है ना। तो यहाँ पर, अ, ऐसा लगता था कि भाई ये फिल्म बनाने के लिए ही बना है, और ये सभी को गाइडेंस देता था सुब्बू, एक्टर्स हो गए, एक्ट्रेस हो गए, डायरेक्टर हो गए, सबको गाइडेंस दे दिया करता था ये। Now he was very welcoming and was known for his hospitality. बहुत ज़्यादा अच्छा इसका व्यवहार था। Just like other peoples at the Gemini studio, वो भी पोएट्री में इंटरेस्टेड था, है ना। इससे क्या पता लगता है हमें कि वहाँ के बहुत सारे लोग पोएट्री में इंटरेस्टेड थे। स्टोरी डिपार्टमेंट में वो काम किया करता था, which also consisted of a lawyer. अब एक और कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस किया गया है कि भाई साहब यहाँ पर एक लॉयर भी था, और people generally called him the opposite of legal practitioner. Legal practitioner मतलब लॉ के साथ चलने वाला, और ये लॉयर था जो कि लॉ के अपोजिट चलता था। He was a logical and neutral man amidst a room full of dreamers. ठीक है, और वही एक ऐसा आदमी था जो कि थोड़ा लॉजिक से सोचता था, है ना, वो अपनी कौटिल्य बुद्धि लगाता था, चाणक्य नीति, है ना। बाकी सब तो बहुत ड्रीमर थे, अरे एक्टर बनूंगा, सलमान खान बनने आया हूँ मैं। Then, uh, Ashok Mitran then describes how Gemini Studio got a chance to host a group of international performers. ठीक है, तो एक बार इंटरनेशनल परफॉर्मर्स आए जिसका था मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी। ठीक है, तो कुछ लोग आए कि हम आपके यहाँ पर शूट कर लें क्या, हम परफॉर्म कर लें क्या, तो परमिशन दे दी जाती कि हाँ आप परफॉर्म कर लो। Though the plot and messages were not complex, उनके set and costumes were near to perfection. ठीक है भाई साहब, भले ही स्क्रिप्ट इतनी अच्छी नहीं हो वो जो इंटरनेशनल आर्टिस्ट आए थे उनकी, लेकिन भाई जो गजब के कॉस्ट्यूम्स उन्होंने पहनी, एकदम परफेक्ट कॉस्ट्यूम्स एंड इतनी परफेक्ट थी कि भाई साहब बहुत सालों तक उस तरह की चीज़ों को तमिल प्लेज में डिस्प्ले किया गया। एंड uh, वो जो सारा कंसेप्ट था है ना, उसको इनहेरिट किया गया था जोथम वैली। तो जोथम वैली एक बहुत ही खूबसूरत सी जगह है, है ना, तो उस तरह के बैकग्राउंड सीनरीज वो सब लगाया करते थे तमिल प्लेस में भी। तो एम आर ए ये जो आर्मी आई है ना, इसके बाद फिर आते हैं स्टेपन स्पेंडर। तो इन्होंने भी एक बार विजिट किया था आपके जेमिनी स्टूडियो को। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपके सिलेबस की कौन सी पोएम है जो कि स्टेपन स्पेंडर ने लिखी है। Now people had hardly heard of him and, uh, they could not even connect with him due to linguistic barriers. तो स्टेपन स्पेंडर आए थे, वहाँ पर उन्होंने परफॉर्म किया। भाई साहब वहाँ के लोग तो सारे है ना चेन्नई वाले लोग थे, तो उनको ज़्यादा अच्छे से इंग्लिश नहीं आती थी, या जो जिस भाषा में जिस, अ, एसेंट में वो बोल रहा था वो नहीं आता था, तो लोगों को हार्डली समझ में आया कि भाई ये कौन है और क्या बोल रहा है। Now it was not until a few years later that Ashok Mitran saw his name in a book and realized who he actually was, है ना। तो यहाँ तक कि अशोक मित्रन को खुद को ज़्यादा आइडिया नहीं था कि ये कौन है। और बाद में उसने एक बार कहीं जा रहा था, एक किताब में देखा, अरे भाई ये स्टेपन स्पेंडर ये इतना फेमस है क्या, ये तो आया था अपने यहाँ पे। तो उसको रियलाइज़ हुआ कि अच्छा ये आया था अपने यहाँ पे। और इस प्रकार से ये वाला स्टोरी होती है समाप्त। अब प्लॉट मैं आपको बता देता हूँ, तो ये प्लॉट आप सीधे अपने सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में लिख सकते हो क्योंकि पॉइंट वाइज मेंशन है, है ना। तो अशोक मित्रन जेमिनी स्टूडियो में जॉब करते थे, न्यूज़पेपर कटिंग वो इकट्ठा करते थे। उनको क्यूबिकल वहाँ पर दे रखा था जिसमें और जो वहाँ के जेमिनी स्टूडियोज़ के वर्कर्स थे वो आते थे और अपनी कंप्लेन बताते थे उनको। देन राइटर एक मेकअप ब्रांड के बारे में बताता है, है ना, जो कि, अ, ऑथर के अनुसार और ज़्यादा अगली बना देता था किसको, जितने भी वहाँ के एक्टर एंड एक्ट्रेसेस हैं उनको। देन वहाँ पर एक हायरार्की भी देखने को मिलती थी स्टूडियो के अंदर, जैसा मैंने आपको बताया मेकअप आर्टिस्ट की, है ना, जो सबसे बड़ा मेकअप आर्टिस्ट है वो सबसे बड़े एक्टर की यहाँ पर मेकअप पुताई करेगा। देन राइटर मेंशन करता है एक ऑफिस बॉय को जिसके भाई बहुत ही बड़े बड़े ख्वाब थे, वो एक एक्टर बनना चाहता था, डायरेक्टर बनना चाहता था, लेकिन अभी जो जॉब कर रहा था वो भाई साहब कंप्लीटली डिफरेंट थी, है ना, जो सबसे पीछे लोग रहते हैं उनका वो मेकअप कर रहा था। Then writer also point out करता है रोल जो कि कोट्टमंगलम सुब्बू ने यहाँ पर प्ले किया है कि वो एक ब्राह्मण था और, अ, उसके अंदर इतनी सारी क्वालिटीज़ थी जिससे सारे लोग इम्प्रेस रहते थे। हालांकि अब सिंस इतना लोग इम्प्रेस हैं तो कुछ लोग जलेंगे भी सही। वो बहुत फेमस फिगर था, अ, जेमिनी स्टूडियो का। देन यहाँ पर एक कंसेप्ट ऑफ कम्युनिज्म भी बताया गया है जो कि स्टूडियो में प्रोमिनेंट था ना। कम्युनिज्म क्या है, एक ऐसी फिलॉसफी है जिसके अंदर जो कम्युनिटी के जितने भी रिसोर्सेस रहते हैं, जैसे अपना इंडस्ट्री हो गया है ना, और भी जितने भी रिसोर्सेज, रेलवेज हो गया, एयरवेज हो गया, सब लोग कोई एक व्यक्ति ऑन नहीं करेगा, उसको कौन ऑन करेगी, पूरी कम्युनिटी ऑन करेगी, ठीक है। तो कैपिटलिज्म का अपोजिट होता है। कैपिटलिज्म में क्या होता है, बड़ी-बड़ी कंपनियां होती है और उनकी मोनोपोलीज होती है, जबकि कम्युनिज्म में क्या होता है, ऐसी कोई कंपनी वाला कंसेप्ट नहीं है, सब लोग मिलकर रिसोर्सेज को ऑन कर रहे हैं। तो उसमें बि-, बिलीव करते थे स्टूडियो के जितने भी लोग हैं। Then the moral rearmament army ने विजिट किया, वहाँ पर दो प्लेस करे और वो सिंस विदेश से आए थे तो उन्होंने एंटी कम्युनिज्म का वहाँ पर प्रचार कर दिया।
देन जेमिनी स्टूडियो के अंदर फिर एक बार स्टेपन स्पेंडर भी आते हैं, जो कि उस टाइम पर तो लोगों ने किसी ने उसका ध्यान नहीं दिया, है ना, उनने स्पीचेस दी थी डेमोक्रेसी पे, फ्रीडम पे, लेकिन भाई लोगों को ज़्यादा पल्ले नहीं पड़ा because of the linguistic barriers. Later on visiting the British Council library, है ना, जब इस लाइब्रेरी में वो गए बी सी एल में, तो फिर अशोक मित्रन ने देखा कि अरे भाई ये तो बहुत ही फेमस एडिटर हैं, दी एनकाउंटर के एडिटर हैं, एंड, uh, स्टेपन स्पेंडर या तो बहुत ही बड़ा नाम है विश्व में। देन थीम क्या है इसकी, तो थीम है फेवरेटिज्म और हायरार्की की, है ना। हायरार्की बताई जाती है वर्क प्लेस में कि कैसे हायरार्की में काम चलता है, किसी को एकदम सीधा ऊपर उठने का मौका नहीं मिलता, और फेवरेटिज्म है जैसे सुब्बू का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। देन ये जो स्टोरी है वो रिवील करती है that people belonging to different strata of society कैसे वो फिर भी एक साथ मिलकर काम करते हैं, भले ही वो एक दूसरे को लाइक करें डिसलाइक करें, लेकिन at the end of the day Gemini studio अच्छे से चल रहा था। नाउ स्टोरी डिपिक्ट करती है इन रियलिटी के जो लाइफ है एक्टर और एक्ट्रेसेस की वो क्वाइट डिफरेंट रहती है ना। मेकअप रूम में उनका इतना स्ट्रगल करना पड़ता है, भले वो पर्दे पे कैसे ही दिखें। कम्युनिज्म प्रेवलेंट था जेमिनी स्टूडियो में, और जो एजुकेटेड पीपल थे वो जेमिनी स्टूडियो के वो बहुत प्राउड थे कि अरे हम कम्युनिज्म के कंसेप्ट को फॉलो करते हैं, है ना। और जेमिनी स्टूडियो में डेफिनेटली इसको प्रैक्टिस किया जाता था। अब कुछ कैरेक्टर्स है ना, कैरेक्टर स्केचेस आपसे पूछे जा सकते हैं। तो पहला है अपना कोट्टमंगलम सुब्बू, भाई साहब इमेज भी यहाँ पर आपको दिख रही है। तो ये नंबर टू थे जेमिनी स्टूडियो में, नंबर वन तो उसके मालिक थे एस एस वसन, और उसके बाद इनका नंबर आता था क्योंकि बहुत ज़्यादा इंप्रेस थे इनसे मालिक जो थे, ब्राह्मण थे ये, एंड लॉयल हेल्पफुल थे और जेन्युइनली लव्ड बाय एवरीवन, लगभग सब लोग उनको प्यार करते थे, बहुत टैलेंटेड थे और ये मदद भी कर दिया करते थे बाकी एक्टर एक्ट्रेसेस डायरेक्टर सबकी। और ऐसा माना जाता था कि भाई ये कस्टम टेलर्ड है फिल्म के लिए, फिल्म इन्हीं के लिए, मतलब फिल्मों का जन्म हुआ है और या इनका जन्म फिल्मों के लिए ही हुआ है। कुछ और कैरेक्टर जैसे ऑफिस बॉय है ना, वो अपने चालीस के आसपास उम्र उसकी होगी और वो मेकअप करता था जो पीछे लोग रहते थे क्राउड शूटिंग का। देन वो चाहता था तो भाई डायरेक्टर एक्टर पोएट सब बनना, लेकिन ऐसे कुछ उसकी विशेष फुलफिल नहीं होती है। ही एनवीड सुबू, है ना, वो एनवी करना मतलब उसको जलन होती थी सुबू से कि यार ये भी अपने जैसा है लेकिन उसको कित-, कितना लोग प्यार करते हैं। देन यहाँ पर एक लॉयर की बात बोली गई है जो कि यहाँ पर क्या करता था, लोगों के करियर बिगाड़ने का काम करता था, है ना। तो वो लॉ से न चलते हुए एंटी लॉ था वो, तो बिल्कुल, अ, बहुत सारे लोगों के करियर उसने बिगाड़े थे। And, uh, he always look lonely and helpless, है ना। और, uh, सिंस वो इतना ज़्यादा करियर लोगों के बिगाड़ता था तो हमेशा एकदम लोनली और हेल्पलेस ही वो रहता था। देन सेटिंग एंड टाइटल क्या है, तो ये स्टोरी का एकदम कुछ ऐसी पर्टिकुलर सेटिंग नहीं है। पोएट एंड पेनकेक्स इसका टाइटल एकदम रेलेवेंट है बिकॉज, uh, पेनकेक एक, uh, मेकअप ब्रांड है जिसको बिल्कुल बहुत ज़्यादा ट्रकों ट्रकों में मंगाया जाता था जेमिनी स्टूडियो के अंदर। इस स्टोरी के अंदर जो बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, है ना, वो मेकअप डिपार्टमेंट से ही बिलोंग करते हैं, तो इसलिए आप बोल सकते हो कि ये जो, अ, टाइटल है पोएट एंड पेनकेक एकदम एप्ट टाइटल है ये स्टोरी का।
देन समरी अगर हम देखें एकदम बहुत ही ब्रीफ में तो जेमिनी स्टूडियो के बारे में बात है, पेनकेक जो कि एक मेकअप ब्रांड है उसके बारे में बात है। देन एक ऑफिस बॉय की यहाँ पर बात की गई है, है ना, कि कैसे वो एनवी करता था सुब्बू से। फिर सुब्बू की बात की गई जो कि एक बहुत ही फेमस आदमी था, स्टूडियो के अंदर बहुत सारे मल्टी काम वो करता था। देन यहाँ पर एक बार एम आर ए आर्मी आई थी जिसने एंटी कम्युनिज्म का प्रचार किया था, और स्टेपन स्पेंडर आया था जिसने भी अपनी बातों में डेमोक्रेसी फ्रीडम इनका जिक्र किया था। तब तो लोगों को समझ नहीं आई, लेकिन फिर बाद में जब अशोक मित्रन ने एक लाइब्रेरी के अंदर उनकी किताब को देखा तो पता लगा कि अरे भाई ये तो बहुत ही फेमस व्यक्ति है। कुछ क्वेश्चंस आपके लिए कि ये रोल क्या था ऑफिस बॉय का और सुब्बू को क्यों यहाँ पर बेटर कंसिडर किया जाता था सबसे, ठीक है, तो आप इनको आंसर करना। हालांकि मैं थोड़ा सा आपको बता दूंगा इसके बारे में। उसके पहले एक छोटा सा आपको अपडेट दे देता हूँ कि यार सी बी एस ई का बहुत ही कमाल का अपडेट मतलब यहाँ पर अनअकैडमी के ऊपर आया है, और इसमें यह है कि आप स्ट्रक्चर्ड वे में अनअकैडमी की से अपनी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं भी आपको पढ़ाता हूँ, तो बिल्कुल यार आप मेरे से भी स्ट्रक्चर्ड वे में इंग्लिश एंड फिजिकल एजुकेशन के कंटेंट को पढ़ सकते हैं। मेन बात यह है कि जो ऑफ़र है वो है 45% का ऑफ अगर आप क्लास सिक्स से ट्वेल्थ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं अनअकैडमी पे, और ये ऑफर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। बहुत ही Limited Period Offer है, तो आप इसको एनरोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको unlimited live classes, structured batches, courses, doubt clearing sessions, live quizzes, test notes, ये सब मिलते हैं। तो बिल्कुल यार बहुत ही कमाल धमाल ये ऑफर है, इसका आप लाभ लीजिएगा। अनलॉक कोड आप यूज़ करना APpedia100, जिससे आपको अप टू 45% का डिस्काउंट मिल जाएगा प्लस के सब्सक्रिप्शन पे। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। बढ़ते हैं अब हम आगे और कुछ एमसीक्यूज़ को हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है कि who is the author of Poet and Pancake, तो ऑब्वियस सी बात है Ashok Mitran, Tamil writer. Then what does the book My Years with talk of, है ना, तो माई ईयर्स विद बोस किस चीज़ के बारे में बात करती है, तो ये बात करती है impact of movies on every aspect of Indian life, ठीक है। तो ये जो किताब है ये तो मूवीज़ के इम्पैक्ट की बात करती है, इसी में से पोएट एंड पेनकेक नाम के चैप्टर को निकाला गया है। जेमिनी स्टूडियो कब सेटअप किया गया था, 1940। Then, uh, what was the brand name makeup वाला, तो मेकअप का नाम क्या था जो जेमिनी स्टूडियो में यूज होता था, पेनकेक, ऑप्शन ए। ग्रेटा गैब्रो कौन थे, तो इनका जिक्र एक बार चैप्टर में किया गया है। ये एक स्वीडिश एक्टर्स थी, एक्ट्रेस थी, है ना, जिन्होंने ऑस्कर जीता था। देन, uh, वो जो क्वेश्चंस मैंने आपसे पूछे थे तो उनका आंसर ये रहा। जो ऑफिस बॉय था जेमिनी स्टूडियो में, वो चाहता था एक्टर बनना, पोएट, डायरेक्टर एक्सेट्रा, लेकिन लास्ट में क्या करता है वो मेकअप डिपार्टमेंट में काम करता है छोटा सा। देन सुब्बू क्यों बेटर था, बिकॉज नंबर 2 का उसको टाइटल मिला हुआ था, टेलर मेड था फिल्म के लिए, लॉयल था, जनरस था। और ऑन द अदर हैंड जो ऑफिस बॉय था, he was stuck in makeup department, वो एक ही रोल अभी कर रहा था, तो इसलिए लोगों का बहुत हाई रिगार्ड था, है ना, सुब्बू के लिए।
जबकि ऑफिस बॉय उससे एनवी करता था, ठीक है। तो Subbu got more exposure in the industry और इसीलिए उसको बेटर कंसिडर किया गया है इस चैप्टर के अंदर। देन सीबीएसई के सैम्पल पेपर में भी एक प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, एक पैसेज है और इस पैसेज को आप पढ़िएगा। देन यहाँ से कुछ प्रश्न है, जैसे सिलेक्ट करना है ऑप्शन आपको जो कि कंप्लीट करता है इस गिवन सेंटेंस को। Stage of worldly experience in the given context would refer to. तो जब हम इस वाले चैप्टर को पढ़ेंगे तो यहाँ पर हमें मतलब ये जो पैरा है इसको हम पढ़ेंगे तो हमें पता लग जाएगा कि ये रेफर करता है किसको, situation that require one to be street smart, है ना। तो जैसे सुब्बू था उसके अंदर कौन सी क्वालिटीज थी, to be street smart. Street smart मतलब भाई साहब हाथ के हाथ आइडिया निकालने वाला। देन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है सुटेबल वर्ड जो कि सील्ड क्लोज्ड है ना। एनोलॉजी अपने को देखनी है, सील और क्लोज मतलब ये क्या है, सिनोनिम है। तो प्रोपेल, प्रोपेल मतलब होता है अचानक से भाई साहब उड़ जाना, है ना। तो यहाँ पर अगर हम वर्ड देखें तो हर सेल्फ कैटापुलेटेड इनटू, तो ये हर सेल्फ कैटापुलेटेड एक ऐसा वर्ड है जिसका मतलब भी होता है अचानक से शूट करना, तो यहाँ पर आ जाएगा catapulted. The harm done to an actress was an, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर पढ़ेंगे तो हमें पता लगेगा कि जो एक्ट्रेस को हार्म हुआ था it was basically an unintentional act, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो ये एक अनइंटेंशनल एक्ट था, ठीक है। तो इस तरह के एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, हालांकि इसका लेवल थोड़ा ज़्यादा है, एग्जाम में थोड़ा सिंपल आएगा, ठीक। तो इन तीनों को भी आप सॉल्व करना और मुझे बताना। जैसे ऑप्शन पहला है आपके पास कि based on the above extract true statement about the legal adviser, lawyer के बारे में पूछा है। Dislike the actress from the countryside, he acted after thinking about things carefully, he did not get well with other departments या जेल विथ अदर डिपार्टमेंट्स या he was always dressed smartly. तो क्या हो जाएगा, उसका ज़्यादा डिपार्टमेंट के लोगों के साथ नहीं बनती थी, he was not able to gel properly because वो लोगों के करियर बिगाड़ता था, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अपन आगे, इन दोनों वाले प्रश्नों को भी आप देख लेना, इनके आंसर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये वैल्यू पॉइंट, ये फिफ्थ का आंसर है सैड एंड और सिक्स का आंसर है is common dress code for all. Then previous year questions को हम देख लेते हैं। यहाँ पर है कि इंग्लिशमैन क्यों विजिट करते हैं, refer to as unexplained mystery. तो जो इंग्लिश मैन थे, है ना, raised many queries and doubt in the minds of those who are working in Gemini studio, because जो इंग्लिश मैन का नेम था वो अनफेमिलियर था with his credential and no one could understand his speech, ठीक है। तो ये किसकी बात हो रही है, स्टेफन स्पेंडर की, जो कि आया था, उसकी स्पीच किसी को समझ नहीं आई तो उसको एक मिस्ट्री बताया गया, फिर बाद में पता पड़ा कि ये तो बहुत ही फेमस स्टेफन स्पेंडर है। नाउ एम आर ए क्या है और क्यों वेलकम किया गया था इसको, तो भाई एम आर ए अपना मॉरल रीआर्मामेंट आर्मी है और वो लोग वहाँ पर आए थे, एंड अब सिंस इंटरनेशनल आर्टिस्ट थे तो उनको वेलकम किया गया था वहाँ पे, एंड उन्होंने क्या किया, एंटी कम्युनिज्म के बारे में वहाँ पर प्लेस परफॉर्म किए।
एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए कि सुबू कौन थे, who was Subbu's enemy and why. तो जो ऑफिस बॉय था उसका एनिमी था, बिकॉज क्यों था, because Subbu was the cause of his woes and misery, है ना। सुबू सारे काम कर लेता था तो ऑफिस बॉय इतना ऊपर अब द हायरार्की नहीं जा पा रहा था। लॉन्ग आंसर प्रश्न यहाँ पर है कोट्टुमंगलम सुब्बुलु मैनी साइडेड जीनियस, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, इसका पूरा कैरेक्टर स्केच हमने देखा था, तो आप इसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। देन एक क्वेश्चन बैंक मैंने यहाँ पर इस पीडीएफ के साथ अटैच किया है, तो आप इसको भी डाउनलोड करेंगे जब पीडीएफ को, तो आपको ये क्वेश्चन बैंक वहाँ से मिल जाएगा।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो, तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।